जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को साल 2020 में दिवाली का त्यौहार 14 नवंबर को मनाया जाएगा या 15 नवंबर को। जी हाँ दोस्तों, लोगों के बीच में कन्फ्यूजन क्रिएट हो गया है क्योंकि अमावस्या तिथि 15 नवंबर को है, तो दिवाली आखिर 14 नवंबर को मनाई जाएगी या 15 नवंबर को, और इसके पीछे का कारण क्या है, किस दिन मनाई जाएगी और उसके पीछे का कारण क्या है, इसकी संपूर्ण जानकारी देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। दोस्तों, हिंदुओं के प्रमुख त्यौहार दिवाली का उत्सव पाँच दिनों तक चलता है। दक्षिण भारत और उत्तर भारत में इस त्यौहार को अलग-अलग दिन और अलग-अलग तरीके से मनाया जाता है। दक्षिण भारत में दिवाली के एक दिन पहले यानी नरक चतुर्दशी का विशेष महत्व है। इस दिन मनाया जाने वाला उत्सव दक्षिण भारत के दिवाली उत्सव का सबसे प्रमुख दिन होता है, जबकि उत्तर भारत में यह त्यौहार पाँच दिन का होता है, जो धनतेरस से शुरू होकर नरक चतुर्दशी, मुख्य दिवाली, गोवर्धन पूजा से होते हुए भाई दूज पर समाप्त होता है। कहीं कहीं धनतेरस तो कहीं कहीं नरक चतुर्दशी के दिन यम के नाम का दीपक जलाने की परंपरा है। अगले दिन कार्तिक मास की अमावस्या तिथि को दिवाली का त्यौहार मनाया जाता है। हर बार अमावस्या के दिन दिवाली मनाते हैं, लेकिन इस बार वर्ष 2020 में छोटी दिवाली और बड़ी दिवाली एक ही दिन पड़ रही है। जानते हैं क्यों? इस बार 15 तारीख को अमावस्या होने पर भी दिवाली 14 नवंबर को मनाई जाएगी। ज्योतिषाचार्यों के अनुसार इस बार दान और स्नान की अमावस्या 15 तारीख को है, लेकिन दिवाली पर लक्ष्मी पूजन 14 नवंबर को ही किया जाएगा। चतुर्दशी तिथि 12 नवंबर 2020 को रात नौ बज के तीस मिनट से त्रयोदशी आरंभ हो जाएगी, जो 13 नवंबर की शाम पाँच बजकर उनसठ मिनट तक रहेगी। उसके बाद चतुर्दशी तिथि आरंभ होगी, जो 14 नवंबर को दोपहर एक बजकर सोलह मिनट तक रहेगी। उसके बाद अमावस्या शुरू हो जाएगी, जो 15 नवंबर को सुबह दस बजकर सोलह मिनट तक रहेगी। दिवाली की पूजा रात में होती है, इसलिए 14 नवंबर को दिवाली मनाई जाएगी। वहीं चतुर्दशी 13 से आरंभ होकर 14 तक रहेगी, तो लक्ष्मी पूजन के दिन ही नरक चतुर्दशी भी मनाई जाएगी, लेकिन दान और स्नान 15 नवंबर को ही किया जाएगा। अब चलिए जानते हैं दिवाली के पूजन का शुभ समय कब रहेगा। एक दिन चतुर्दशी और अमावस्या तिथि होने का क्या शुभ संयोग बन रहा है।
ज्योतिष की जानकारी के अनुसार दोनों दिवाली की दोनों तिथि एक ही दिन पड़ने के कारण और शनि एवं गुरु ग्रह के अपनी ही राशि में होने के कारण शुभ संयोग का निर्माण हो रहा है, जिससे आर्थिक स्थिति मजबूत होगी और धन धान की कोई कमी नहीं रहेगी। 14 नवंबर को लक्ष्मी पूजन का शुभ मुहूर्त शाम को पाँच बजकर चालीस मिनट से लेकर आठ बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगा। तो दोस्तों, आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई हो। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।